नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे यूटूब चैनल पर स्वागत हैं बात करूंगा इंडिया में क्या फिर से लोगडाउन लगने वाला जी हाँ आपके साथ से करूंगा ये बहुत ही बड़ी अपडेट निकल के आ रहे क्योंकि बहुत सारा इस समय वीडियो वाइरल हो कि इंडिया में फिर से 25 सक्टमबर 2020 को फिर से मतलब लोगडाउन लगा दिया जाएगा तो क्या ये हकीकत है साथ ही आपना नीयमामले आये और अब तक टोटल कितना बीमारी इंडिया में आ आछिका तो पूरा अपडेट आपके साथ सेर कंगल चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब पर दे साथ ही वीडियो को लाइक भी कर दे और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दे ताकि नई नई अपडेट सबसे पहले पहुतती रहे तो बात करें जैसा अभी आपको मालूम होगा कि इंडिया में बहुत सारी इलाकों में वह जहां पे केस ज़ादा है वहां पे तो लगाता का लोग डाओन कांटीनू है लेकिन जैसे गरीशे वार्त है रेडी अरिया हो गया उसी हिसाब से डेसाइज किया जाता है लेकिन इस स इस वीडियो में यह भी बताया गया लेकिन आपको तो दे कि इसमें रियल्टी क्या है कि क्या इंडिया में लोकडाउन लगने वाला हुई केस के बात करें तो इंडिया में मतलब अब तक 49,000,000 पलस केस आज तक मतलब हो चुका है इसमें आपको तक तक रीबन रोज 80,000 के कर में डेली 80,000, 90,000 डेली केस आता है जो कि काफी भारी मात्रा में हो ही बात करें तो 80,000 पलस आजमी वहां पे इंडिया में अपनी जान गवा बैठे हैं जो कि काफी बैड है क्योंकि देखा जाए तो लगातार मतलब इंडिया में 80,000 एक दिन में जब केस आ रहा तो पिर आ लोग डाउन लगा दिया जाएगा लेकिन आपको वतादी इसमें कोई भी सच्चाई नहीं है जी बिल्कुल रेयल्टी ही नहीं है कि मतलब 25 सेक्टमबर 2020 को इंडिया में लोग डाउन लगा दिया जाएगा बिल्कुल ऐसा नहीं है क्योंकि अगर जो वीडियो वाइरल हो इसा पूरा चक किया गया जो कि आपको दे कि आज इंडिया टूडे हो गया बीपी न्यूज ने भी चक किया लेकिन इसमें कुछ भी सच्चाई एक भी सच्चाई सामने नहीं आई पूरी तरह से फैक वीडियो यह वाइरल हो रही थी लोगों तक मतलब सोसल मीडिया के द् केंटरी ओपन केर हो रहे हैं तो इंडिया क्यों लोगडाउन लगाएगा आप खुछ समझ सकते हैं क्योंकि इंडिया में भले 80-90,000 केस एक दिन में आ रहे हैं क्योंकि बड़ी जन संक्या वाला देश है तो केस तो आएंगे ही भाई तो यह थी अपडेट 25 सक्तमबर को को कोई भी लोगडाउन नहीं लगेगा तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करेंगों सब्सक्राइब कर देगा नमस्कार